हाई स्कूल केंपस पाली में एक छात्र की डंडे से बेरहमी से पिटाई कर दी गई गट्डा में छात्र के पीट में डंडे का निशान उफर आया मामले की शिकात पर पालिस पुलिस नहीं अपराद दर्जकर विवेच नहीं मिलिया है गटना के वक्त अपराचारी स्कूल परिसर में ही खड़ी तमासा देखती रही और कोई हस्तक शेप नहीं किया हाई स्कूल में कक्षा बारवी तक की पूरप परिक्षा आयोजित की जा रही थी परिक्षा दिलाने हर्दी बाजार निवासी हिमानसु जगत पाली हाई स्कूल आया हुआ था बताया जा रहा है कि परिक्षा हौल में एक अन्य चात्र हेडन लाल मुबाईल लेकर बैठा था जिसकी शिकार्थ हिमानसु जगत ने सिख्षकों के सामने कर दी जिससे हेडन लाल नाराज हो गया परिक्षा कात्म होने के बाहर सभी विद्यार थी बाहर निकले तब हिमानसू जगत भी कक्षा से बाहर आया शिकार से राराज हेडनलाल ने अपने साथियों के साथ मिलकर हिमानसू को घे लिया और डंडो से पिटाई कर दी इस तोरान वो जान से माने की धमकी भी देता रहा इसी तोरान किसी ने गटना करम का वीडियो बना कर वायरल कर दिया गटना में हिमानसु के पीट पर डणने के निशान उभराए हैं। गटना के शिकायत हिमानसु ने पाली थाना में दर्ज कराया है। जहाँ पुलिस ने मामले को दर्ज कर विवेचना मिलिया है। बताया जा रहा है कि हेडरलाल सत्ताधारी दल के नेता का रिष्टेदार गोंगपा युवा मुर्चा ब्लाक के अधक्ष जगत नेन ताम का कहना है कि हमानचु जगत के साथ बेरेमी से मार पीट के जाने की गोंगपा निस्पक्ष जांच की मान करती है। दोशी के पर कारवाई की जाए। उन्होंने कहा कि वीडियो में सपश्ट दिख रहा है कि वेरो रिपोर्ट गुरात्म टिपोर नियूज। आयश्मान जन आरो के योजना के तहट सभी प्रकार के मेडिकलेम की सुविधा उपलब्द है। हमारे यहां लेजर कैंसर, अस्थी रोग, एंडोस्कोपी, लेप्रोस्कोपी एवं प्रसूती रोग का अनुभवी चिकित्सकों के द्वारा उप्चार किया जाता है। कैंसर के इलाज एवं ओप्रेशन अवरीवा के नैशनल हस्पिताल में उपलब्द है। नैशनल हस्पितल के संचालर डॉक्टर अखिलेस पतेल के द्वारा उपलब्द करवाई जा रही हैं सभी सुविधाएं। आइसमान से संबंधित किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए संपर्क करें। मोबाइल नंबर 9691288560 पर या फिर संपर्क करें 756683551 पर हमारा पता है नैशनल हस्पितल समानतिराहा रिवा संपर्क करें 07662 359974 पर या फिर संपर्क करें 8602885999 पर